Hello friends, welcome back to my YouTube channel Teachinfo Smart में। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं करंट अफेयर्स मार्च 2023। बहुत महत्वपूर्ण वीडियो ये होने वाली है आपके लिए एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है, बहुत छोटी वीडियो होगी। जैसा कि हम लोग शुरुआत में कुछ महत्वपूर्ण बातें करते हैं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियोज़ का आपको फ़ायदा मिलता रहे। ठीक है, ध्यान रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है ये। और अगर आप जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरा टेलीग्राम चैनल है इसी नाम से, जिस नाम से यूट्यूब चैनल है Teachinfo Smart के नाम से। जो लोगो है यूट्यूब चैनल पर वही लोगो वहाँ पर भी मिलेगा आपको टेलीग्राम पर। वहाँ पर जाकर के आप फॉलो कर सकते हैं और सभी पीडीएफ आपको मिल जाएंगे जो भी मैं आपको अपने इस चैनल पर पढ़ा रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। कोई भी कहीं पर भी जाएंगे आप, किसी भी जो है माध्यम से, कहीं से भी किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट से लेने चाहे लेने जाएंगे, अगर जो भी कंटेंट आपको दिया जा रहा है पीडीएफ के माध्यम से तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं मिलेगा। मेरे इस चैनल के माध्यम से आपको free of cost PDF provide की जा रही है, तो आप इसका फ़ायदा ज़रूर लें, इसका बेनिफिट ज़रूर लें। आप टेलीग्राम चैनल को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। तो शुरुआत करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन देखिएगा सबसे पहले, ठीक है, और ये बहुत महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है। जितनी वीडियोस आपको मिलेंगी सभी वीडियोस में मैंने करंट अफेयर्स बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है। दोस्तों एक जानकारी और है महत्वपूर्ण आपके लिए, अगर आप Reasoning पढ़ना चाहते हैं तो मेरा एक स्पेशल चैनल मैंने बनाया हुआ है केवल Reasoning के लिए, तो वहाँ पर आप फॉलो कर सकते हैं। चैनल का नाम है Reasoning पाठशाला एकेडमी के नाम से है, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो देखेंगे हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, लिखा हुआ है इन्वेस्ट इंडिया, ठीक है, इन्वेस्ट इंडिया के बोर्ड ने किसे वाणिज्य मंत्रालय के तहत निवेश प्रोत्साहन और सुविधा निकाय के सीईओ और एमडी के रूप में नियुक्त किया है? तो मनमीत के नंदा को। ये के है, ध्यान रखिएगा, जैसे के फॉर जो है काइट होता है ना, ये वाला के है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लिखा हुआ है किसने विस्तारित निधि सुविधा के तहत श्रीलंका के बेल आउट कार्यक्रम को मंजूरी दी है? तो इसका आंसर होगा आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होता है इसका फुल फॉर्म, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, लिखा हुआ है भारत की किस कंपनी को फायर रेजिस्टेंट रेसिस्टेंट स्टील बनाने के लिए भारत का पहला बीआईएस लाइसेंस मिला है? तो जिंदल स्टील को मिला है, ध्यान रखिएगा बीआईएस, ठीक है, बीआईएस ये ध्यान रखिएगा, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स, इसका फुल फॉर्म होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, लिखा हुआ है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा है? तो फिनलैंड है। और जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ध्यान रखिएगा, ये 21 मार्च से आज जो है डेट है 25 मार्च, तो ये 3-4 दिनों का मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो ध्यान से आपको पढ़ना है। 5 दिन का करंट अफेयर है ये, ठीक है। और बहुत सारे मैंने वीडियोज़ अपलोड कर दिए हैं ऑलरेडी, आप देख सकते हैं।
लिखा हुआ है M C F Raebareli hockey stadium का नाम किस महिला हॉकी खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है? तो रानी रामपाल के नाम पर रखा गया है। लिखा हुआ है N T P C green energy limited ने अक्षय ऊर्जा प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ एक समझौता किया है? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ में समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लिखा हुआ है केरल की पहली ट्रांसजेंडर वकील के रूप में राज्य की बार काउंसिल में कौन नामांकित हुई हैं? तो रजिस्ट्रेशन किसका हुआ है, कौन ट्रांसजेंडर हैं? तो वो है पद्मा लक्ष्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है दिल्ली सरकार के वित्त मंत्री कौन हैं जिन्होंने दिल्ली सरकार का बजट 2023-24 में पेश किया है? तो कैलाश गहलोत हैं। ध्यान रखिएगा मनीष सिसोदिया जी इस समय जेल में हैं और उनकी जगह पर यह भी ध्यान रखना है कि जो उप मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री थे, उप मुख्यमंत्री थे दिल्ली के मनोज जो है मनीष सिसोदिया, तो वो जेल में है, ठीक है, और उनके ऊपर भ्रष्टाचार का कुछ आरोप लगा हुआ है, तो उनके जगह पर अब ध्यान रखिएगा कैलाश गहलोत। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो अब की बार इन्होंने ही दिल्ली का बजट पेश किया है 2023-24 का। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है पीएम मोदी ने किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ आईटीईयू के क्षेत्रीय कार्यालय और इनोवेशन सेंटर का उद्घाटन किया है? नई दिल्ली। लिखा हुआ है विश्व जल दिवस 2023 का थीम क्या है? तो इसका थीम देख लेते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थीम भी एग्जाम में पूछा जाता है। लिखा हुआ है जल और स्वच्छता संकट को हल करने के लिए परिवर्तन में तेजी लाना। लिखा हुआ है अमेरिकी जो है अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने किस भारतीय अमेरिकी अभिनेत्री को नेशनल ह्यूमैनिटी मेडल प्रदान किया है? तो ये है मिंडी कलिंग। अगला क्वेश्चन है, लिखा हुआ है आईएसएसएफ विश्व कप निशानेबाजी चैंपियनशिप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में किसने गोल्ड मेडल जीता? तो ये है सरबजोत सिंह। लिखा हुआ है किस भारतीय अमेरिकी को यूएस की फाइनेंस एजेंसी में डिप्टी सीईओ के पद पर नामित किया गया है? तो निशा बिस्वाल हैं ये। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वित्तीय संकट से जूझ रहे श्रीलंका को कितने बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज दिया है? तो दिया है थ्री बिलियन अर्थात तीन बिलियन का। अगला क्वेश्चन देखिएगा, लिखा हुआ है डीआईसी इंडिया ने नया प्रिंटिंग इंक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट किस राज्य में शुरू किया है? तो गुजरात में शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लिखा हुआ है अर्बन क्लाइमेट फिल्म फेस्टिवल का उद्घाटन 24 मार्च को कहाँ किया जाएगा? दिल्ली में किया जाएगा, अर्थात हो चुका है इसका उद्घाटन। ध्यान रखिएगा आज 25 मार्च है, हम लोग पढ़ रहे हैं। लिखा हुआ है कौन सा राज्य राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो राजस्थान। ठीक है, क्या कौन सा बिल है? Right to health bill. अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है बुंदे जो है बुंदेलखंड क्षेत्र में कुल कितने सोलर पार्कों को मंजूरी दी गई है? तो आठ सोलर पार्क बुंदेलखंड में बनाए जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है जी ट्वेंटी जो है सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित की गई? उदयपुर में की गई है। Call before you dig app कुछ जो है को किसने लॉन्च किया है? तो जो कॉल बिफोर यू डिग ये ऐप है और इसको लॉन्च किया है पीएम नरेंद्र मोदी ने। लिखा हुआ है विश्व मौसम विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। लिखा हुआ है इंडिया कास्ट ने किसे चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया है? पीयूष गोयल को। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है करूर वैश्य बैंक ने किसके साथ जीवन बीमा श्रेणी में एक अतिरिक्त बैंक इंश्योरेंस पार्टनर के रूप में एक समझौता किया है? तो एस बी आई लाइफ के साथ में समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है इस वर्ष के विश्व टीबी दिवस थीम क्या है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जो है आप स्टार मार्क करिए। लिखा हुआ है इस वर्ष के विश्व टीबी दिवस थीम क्या है? इस वर्ष का सेंस ये है कि 2023 की बात हो रही है, तो इसका थीम है हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं, yes we can end TB. लिखा हुआ है कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना है? तो इसका आंसर होगा मिस्र। लिखा हुआ है वैदिक विरासत पोर्टल को किस केंद्रीय मंत्री ने लॉन्च किया है? तो गृह मंत्री अमित शाह ने वैदिक विरासत पोर्टल को लॉन्च किया है। लिखा हुआ है उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रही है? तो अल्मोड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लिखा हुआ है ऑनलाइन टेक्स्ट एडिटिंग प्लेटफॉर्म का जो है ग्रामरली ने किसे अपना अगला सीईओ नियुक्त किया है? तो राहुल राय चौधरी को नियुक्त किया है। लिखा हुआ किस राज्य सरकार ने एक फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी के साथ पेयजल सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए ए एम ओ यू, ध्यान रखिएगा मेमोरेंडम ऑफ जो है अंडरस्टैंडिंग साइन किया है? तो हिमाचल प्रदेश। तो बस दोस्तों बहुत छोटी सी वीडियो थी और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरी वीडियो को ज़रूर देखेंगे, उम्मीद मैं आपसे यही कर सकता हूँ। आप देखेंगे मतलब आपने देखा होगा, ठीक है। तो दीजिए मुझे इस वीडियो में इजाज़त, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए आपको थैंक्स फॉर वॉचिंग कहना चाहूँगा। इसके साथ में प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।